नमस्कार दोस्तों, Electrical Technician चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसे कि ठंड का मौसम चालू हो गया है और हम नहाने के लिए पानी को गर्म करते हैं और पानी को गर्म करने के लिए geyser का इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों, आपके घर में जो geyser इस्तेमाल किया जा रहा है, आप यदि उसको चालू करते हैं तो वो चालू भी हो सकता है या फिर किसी कारण से वो चालू ना भी हो सकता है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो के द्वारा मैं आपको बताऊंगा कि आपका जो geyser होता है उसके अंदर यदि प्रॉब्लम आता है तो आप किस प्रकार से चेक करोगे। उसके साथ साथ में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि जो geyser होता है उसका wiring किस प्रकार से होता है, जिससे कि आपका जो नॉलेज है geyser के बारे में वो कंप्लीट हो जाए, यानी कि आप घर पे खुद geyser को रिपेयर कर सकें। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो हमारा geyser होता है उसका wiring किस प्रकार से करते हैं। तो दोस्तों देखिएगा, जो हमारा geyser होता है उसके अंदर सबसे मेन कंपोनेंट उसका Heater होता है। ये हमारा Heater हो गया। अब दोस्तों देखिए, ये जो हमारा Heater होता है इसको पावर सप्लाई देने के लिए हम Plug Top का इस्तेमाल करते हैं। अब यदि हम इस Plug Top के द्वारा पावर सप्लाई को कनेक्ट करके यदि मैं इस Heater को कनेक्ट कर देता हूं तो हमारा जो Heater है वो वर्क करने लगेगा, यानी कि पानी को गर्म करने लगेगा। लेकिन हमारा जो geyser होता है उसमें कुछ प्रोटेक्शन इस्तेमाल किया जाता है। देखिए, जो हमारा geyser होता है उसके अंदर एक thermostat होता है। ये जो thermostat होता है वो पानी को गर्म होने के बाद पावर सप्लाई को बंद कर देता है। यानी कि यहाँ पे जो हमारा thermostat होता है उसमें हम सेटिंग करते हैं कि कितने तक हमें पानी को गर्म करना है। अब जितना टेम्परेचर हम सेट करते हैं उतना टेम्परेचर पहुंचने के बाद जो हमारा Heater होता है वो बंद हो जाता है। अब ये जो हमारा Heater है इसको बंद ये thermostat करता है। ठीक है। अब ये जो हमारा thermostat है इसके बाद में एक और प्रोटेक्शन इस्तेमाल किया जाता है। क्या प्रोटेक्शन इस्तेमाल किया जाता है देख लीजिए। देखिए, यहाँ पे एक और auto cut off thermostat लगाया जाता है। दोस्तों, ये जो आप देख रहे हैं ये भी एक thermostat जैसा स्विच होता है। एक प्रकार से आप इसको ओवरलोड रिले भी कह सकते हैं या फिर thermostat भी कह सकते हैं। अब दोस्तों देखिएगा, जो आपका geyser होता है उसके अंदर दो indication लैंप मिल जाएंगे। एक indication लैंप ग्रीन कलर का होता है जो कि ऑन indication लैंप होता है, और दूसरा indication लैंप हमारा रेड कलर का होता है जो कि हमारा जो Heater है वो ऑफ है उसका indication दिखाता है। ये जो हमारा Heater है इसको पावर सप्लाई देने के लिए इस Plug Top का इस्तेमाल किया जाता है। अब ये जो हमारा Plug Top है इसका जो दाहिना पिन है, इस दाहिने पिन से एक वायर को कनेक्ट करके इसको ले जाके जो हमारा कट ऑफ स्विच है उसके एक टर्मिनल पे कनेक्ट कर दिया जाता है। यहाँ पे connection कर दिया गया है। अब यहाँ से हमें आउटपुट पावर सप्लाई मिलेगा, तो यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो thermostat है उसके एक टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे, यानी कि इनकमिंग साइड पावर सप्लाई को कनेक्ट कर देंगे। अब ये जो हमारा thermostat है इसके इस टर्मिनल से हम एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और जो हमारा Heater है उसके एक टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। दोस्तों, एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा, ये जो दोनों स्विच हैं इन दोनों स्विच को सीरीज में कनेक्ट किया जाता है। अब यहाँ पे जो हमारा Heater था उसको फेज सप्लाई मिल गया। अब इस Heater को न्यूट्रल सप्लाई देने के लिए हम क्या करते हैं, ये जो हमारा Plug Top का लेफ्ट हैंड साइड वाली जो पिन है इस पिन से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके हमारा जो Heater है उसके दूसरे टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे, जिससे कि हमारा जो Heater है उसको फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई दोनों के दोनों मिल जाएंगे।
अब आते हैं हम indication लैंप पे। ये जो हमारा ऑफ indication लैंप है, इसका connection करने के लिए हम क्या करते हैं, ये जो हमारा कट ऑफ स्विच है इसके आउटपुट टर्मिनल से यानी कि यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो indication लैंप है उसको फेज सप्लाई दे देते हैं। अब इसको न्यूट्रल सप्लाई देने के लिए यहाँ से एक वायर को लूप करके इसको न्यूट्रल सप्लाई दे दिया जाता है। अब ये जो हमारा ऑन indication लैंप है इसको पावर सप्लाई देने के लिए हम क्या करते हैं, ये जो हमारा Thermostat है इसके आउटपुट टर्मिनल से जो वायर गई है वहाँ से एक वायर को लूप करके हमारा जो ऑन indication लैंप है उसको पावर सप्लाई दे दिया जाता है। उसके बाद में इस indication लैंप को न्यूट्रल सप्लाई देने के लिए यहाँ से एक वायर को लूप करके न्यूट्रल सप्लाई दे दिया जाता है। अब दोस्तों देखिएगा, जो हमारा Plug Top होता है उस Plug Top में आपको एक मोटा वाला पिन मिल जाएगा, ये वाली ये वाली जो पिन होती है ये अर्थिंग के लिए होता है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाते हैं और जो हमारा geyser होता है उसके बॉडी के साथ इस वायर को कनेक्ट कर देते हैं। ये जो वायर होता है वो अर्थिंग के लिए होता है। दोस्तों हमेशा याद रखिएगा, आपका जो geyser है उसको अर्थिंग जरूर करिएगा, क्योंकि आपका जो geyser है उसमें आप इलेक्ट्रिक पावर सप्लाई दे रहे हैं और वहाँ पे पानी भी मौजूद है, तो वहाँ पे इलेक्ट्रिक शॉक लगने का खतरा बहुत ज़्यादा होता है, इसीलिए आप वहाँ पे अर्थिंग का connection जरूर करिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका geyser का wiring था वो कंप्लीट हो गया। चलिए दोस्तों एक बार समझ लीजिए कि जो आपका geyser है वो कैसे वर्क करेगा। तो देखिए, आपका जो geyser है यदि इसको ऑन करना है तो आपको क्या करना पड़ता है कि ये जो Plug Top है उसको आपको सॉकेट में कनेक्ट करना पड़ेगा। उसके बाद आपको स्विच को ऑन करना पड़ता है। जैसे ही आप स्विच को ऑन करते हैं तो पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होते हुए कट ऑफ स्विच में चला जाता है और कट ऑफ स्विच हमारा एनसी होता है। एनसी होने के कारण पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होते हुए हमारे Thermostat में चले जाएगा। और यदि पानी का टेम्परेचर नॉर्मल है यानी कि कम है, जितना आपने Thermostat का सेटिंग करके रखे हैं उससे कम है, तो आपका जो Thermostat है वो क्या करेगा, पावर सप्लाई को आउटपुट टर्मिनल पे दे देगा, यानी कि इस टर्मिनल पे पावर सप्लाई आ जाएगी। और यहाँ से हमने एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो Heater है उसका connection किए हैं तो हमारा जो Heater है वो ऑन हो जाएगा। अब जैसे ही पानी गर्म हो जाता है तो ये जो Thermostat होता है वो क्या करता है, पावर सप्लाई को ब्रेक कर देगा। कैसे ब्रेक करेगा, यहाँ पे जो हमारा Thermostat है इसके अंदर एक बायोमेट्रिक स्ट्रिप लगा होता है, वो क्या करता है, टेम्परेचर को सेंस करता है और टेम्परेचर को सेंस करने के बाद ऑपरेट हो जाता है। और ऑपरेट होने के बाद क्या करेगा, ये जो पावर सप्लाई यहाँ से यहाँ जा रही थी उसको ब्रेक कर देगा, यानी कि पावर सप्लाई जो यहाँ पे थी वो यहाँ पे नहीं पहुँच पाएगा, जिसके कारण से इस Heater को फेज सप्लाई नहीं मिलेगा और हमारा जो Heater है वो ऑफ हो जाएगी। अब जैसे ही आपका जो पानी का टेम्परेचर है दोबारा कम हो जाता है तो आपका जो Heater है दोबारा ऑन हो जाएगी। अब दोस्तों देखिएगा, यहाँ पे हमारा जो indication लैंप है उसका भी connection इसके आउटपुट टर्मिनल से किया गया है, यानी कि आपका जो Heater है वो यदि ऑन रहता है तो आपका ये वाला indication भी ऑन रहेगा, और यदि आपका जो Heater है वो ऑफ रहता है तो ये indication लैंप भी ऑफ रहेगा, ठीक है। अब यदि किसी कारण से हमारा जो Thermostat है वो काम नहीं करता तो उस कंडीशन में हमारा जो कट ऑफ स्विच है वो ऑपरेट हो जाएगा। ये जो हमारा कट ऑफ स्विच है वो क्या करेगा, यहाँ से पावर सप्लाई जो यहाँ पे पहुँच रही थी उसको ब्रेक कर देगा, यानी कि यहाँ पे पावर सप्लाई नहीं आ पाएगी, जिसके कारण से आपका जो ये indication लैंप है वो ग्लो करना बंद कर देगा, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे यदि आपका ये वाला indication लैंप ग्लो नहीं करता है तो यहाँ पे ये ही पॉसिबल है कि आपका जो कट ऑफ स्विच है वो ऑपरेट हो गया है। अब यदि आपको कट ऑफ स्विच को नॉर्मल करना है तो आपको क्या करना पड़ता है कि आपका जो geyser है उसके नीचे में जो ढक्कन होती है उसको ओपन करना पड़ेगा और ओपन करने के बाद आपका जो कट ऑफ स्विच होता है उसमें लगा ये वाला जो स्विच है इसको प्रेस करिएगा। जैसे ही आप इसको प्रेस करोगे तो आपका कट ऑफ स्विच दोबारा नॉर्मल हो जाएगा। उसके बाद आप ढक्कन को बंद करके दोबारा geyser को ऑन करिएगा। आप देखिएगा आपका जो geyser है वो दोबारा ऑन हो जाएगा। अब दोस्तों देखिए, आपका जो geyser होता है उसमें मोस्टली प्रॉब्लम आपका जो Heater है उसमें आती है, यानी कि हमारा जो Heater है वो ख़राब हो जाता है। यदि आपको Heater को चेक करना है कि आपका जो Heater है वो ओके है कि नहीं है, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ता है कि आपका जो मल्टीमीटर है उसको एक रेजिस्टेंस पोजीशन पे सेलेक्ट कर देना है, यानी कि आपका जो रोटेटिंग नॉब होता है उसको रेजिस्टेंस पे सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में आपका जो वायर है यानी कि प्रोब है मल्टीमीटर का, उनको दोनों टर्मिनल पे कनेक्ट करना है Heater के। इन दोनों प्रोब पे कनेक्ट करने के बाद आप यहाँ पे रेजिस्टेंस देखेंगे तो आपका जो रेजिस्टेंस है वो हज़ार ओम, दो हज़ार ओम इस प्रकार से आएगा, ठीक है। अब यदि आपका रेजिस्टेंस कुछ वैल्यू शो कर रहा है, यानी कि हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार ओम शो कर रहा है, तो आपका जो Heater है वो ओके है। अब यदि आपका जो मल्टीमीटर है वो यदि ओ एल शो कर रहा है, यानी कि यहाँ पे रेजिस्टेंस को शो नहीं कर रहा, तो उसका मतलब ये है कि आपका जो Heater है वो ओपन हो गया है, यानी कि ख़राब हो गया है। उस कंडीशन में आपका जो Heater है उसको चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद में आपका जो Thermostat है यदि वो काम नहीं कर रहा है और आपको चेक करना है कि Thermostat काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आप यहाँ पे मल्टीमीटर का इस्तेमाल करके कंटिन्यूटी कर सकते हैं। अब यदि आपके घर में मल्टीमीटर नहीं है तो आपको मैं एक देसी जुगाड़ बता देता हूँ कि चेक किस प्रकार से करोगे। आप क्या करिए, आपके घर में जो सॉकेट होता है उस सॉकेट से एक वायर को कनेक्ट करिए और उसको ले आके आपका जो Thermostat होता है उसके एक टर्मिनल पे कनेक्ट कर दीजिएगा। दोस्तों यहाँ पे जो आपका Thermostat है या फिर कट ऑफ स्विच है, दोनों को चेक कर सकते हैं इस विधि से, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको कट ऑफ स्विच का connection करके बता रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने कट ऑफ स्विच को एक टर्मिनल पे एक फेस वायर को कनेक्ट कर दिया हूँ, ठीक है। अब आपके घर में टेस्टर तो होता ही होगा, आपको क्या करना है, टेस्टर को दूसरे टर्मिनल पे कनेक्ट कर देना है, ठीक है। और आपका जो पावर सप्लाई है उसको ऑन कर दीजिएगा। जैसे ही ऑन करोगे तो आपका जो टेस्टर है यदि यहाँ पे लाइट जल रहा है तो इसका मतलब ये है कि आपका जो Thermostat है वो आउटपुट पावर सप्लाई जनरेट कर रहा है। यदि यहाँ पे आपका जो टेस्टर है वो यहाँ पे लाइट ग्लो नहीं कर रहा है, इसका मतलब ये है कि आपका जो Thermostat या फिर कट ऑफ स्विच है वो आउटपुट पावर सप्लाई जनरेट नहीं कर रहा। उस कंडीशन में आपको Thermostat को चेंज करना पड़ेगा या फिर आपका जो कट ऑफ स्विच है उसको रीसेट करना पड़ेगा, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे जो मोस्टली प्रॉब्लम आता था उसके बारे में मैंने आपको बता दिया हूँ। आप इस प्रकार से आपके घर का geyser का wiring भी कर सकते हैं और उसको चेक भी कर सकते हैं। I hope कि दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिएगा। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।